नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका कृषि जानकार यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त kapildhakad। किसान साथियों, हम आज आए हैं एक, आपको याद हो तो हमने एक वीडियो डाला था NRC 142 के बारे में, जिसका नोटिफिकेशन अभी कुछ समय पहले ही 2020 में आया है। उसका प्लॉट विजिट करने आए हैं। इसकी जो बुवाई हुई थी लगभग 15 जून के आसपास हुई थी और बहुत कम एरिया में लगी हुई है। और यहाँ पे जो किसान हैं संजय जी पटेल, जो ग्राम लालाखेड़ा जावरा के पास में एक छोटा सा गांव है, वहाँ के रहने वाले हैं। संजय जी, आप बताइए कब इसको आपने लगाया था?
मैंने इसको 15 जून के दिन लगाया था। काफ़ी कम बारिश हुई थी हमारे यहाँ पे उस टाइम पे, और हमने इस सीड को लगा दिया था। उसके बाद ड्राई पीरियड चला गया था कम से कम 8 दिन का, फिर भी इसने जर्मिनेशन कर लिया। जर्मिनेशन में कोई दिक्कत नहीं आई है। और मैं आपको इस वेराइटी के बारे में एक खासियत बताना चाहता हूँ। ये भारत की ऐसी पहली वेराइटी है जो कि कुनिट ट्रिस्पिन इनहिबिटर और लिपोक्सिनेस अम्ल 2 से बिल्कुल फ्री है। इसका मतलब ये होता है कि जब पहले जो सोयाबीन आती थी आप उसको डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते थे खाने के अंदर, और ये ऐसी वेराइटी है, इसको आप गेहूं के आटे के साथ पिसवा सकते हो, डायरेक्ट आप इससे दूध बना सकते हो घर पे, आप टोफू बना सकते हैं, मतलब जो पनीर बनता है वो। भारत की ऐसी पहली वैरायटी है जो फ्रूट प्रोसेसिंग के मामले में सबसे बेस्ट है अभी के मामले में।
जैसा कि हमने इसका पुराना वीडियो बनाया था, उसके अंदर बताया था कि इसमें जो गंध है, सोयाबीन के अंदर जो गंध आती है वो गंध रहित वैरायटी है।
गंध रहित है। आपको खाने में
ये बिल्कुल इसमें खाने में आपको जो सोयाबीन वाली जो गंध है, सोयाबीन की जो स्मेल आती है हमारे पंचानवे साठ में आपने देखा होगा, वो स्मेल इसमें नहीं आती है। आप हाइट देख सकते हैं, मेरी हाइट लगभग 178 सेंटीमीटर है। मेरी हाइट देखें, मेरी कमर से भी ऊपर ये सोयाबीन आ रहे हैं। और ये जो आपने सोयाबीन लगा रखे हैं ये सिडरल से लगवा रखे हैं, हाथ से चुपाई नहीं की गई है। किसान मित्रों, बहुत ही अच्छी वैरायटी, मैं भी देखकर दंग रह गया, बहुत ही शानदार। मैंने आपको पहले बताया, मैं आपको पूरी चीज़ें बताऊंगा। मैंने इसके बारे में पूरा वीडियो मनीष भैया ने, हमारे जो मनीष भैया हैं उन्होंने पूरा वीडियो इसका बनाया था, इसके कौन-कौन से गुण हैं आप देख सकते हैं। ये जो पौधा है बहुत ही शानदार है, बहुत रोएदार इसकी फलियां मैं देख पा रहा हूँ। आप आगे आने वाले वीडियो में इसकी पूरी जानकारी आपको दूंगा। किसान मित्रों, मैं आपको प्लॉट दिखा देता हूँ। प्लॉट आप NRC का प्लॉट देख सकते हैं, बहुत ही शानदार शुरुआत करते हैं इसके पत्तों से। तो आप पत्तों का कलर देख सकते हैं। पत्ते जो है मैंने आपको शुरुआत में बताया था, अगर आपने हमारा वीडियो पुराना वाला नहीं देखा है तो पुराना वाला वीडियो आप देख सकते हैं। हमने उसमें आपको कहा था कि जिसके जो शुरुआत वाले जो पत्ते हैं वो गोल आएंगे और अंत के आखिरी में होते होते वो पत्ते जो नुकीले हो जाएंगे। आपने अगर देखा है तो बिल्कुल वो गुण है, आप देख सकते हैं यहाँ पर शुरुआत के पत्ते गोल हैं और अंत में जाकर आपको ये नुकीले हैं, जो नेरो लिप्स हैं, वो देखने को मिल रही होगी। तो ये चीज़ें हमने आपको पुराने वीडियो में बताई थी, अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप ज़रूर देख सकते हैं। हाइट इनकी बहुत अच्छी होती है, लगभग 70 सेंटीमीटर हमने हाइट बताई थी, तो 70 सेंटीमीटर के आसपास इनकी हाइट है किसान मित्रों, बहुत अच्छी हाइट है। एक और चीज़ हमने बताई, बताई थी किसान मित्रों कि इनका जो पौधा है वो बहुत ही मजबूत होता है। तो आप देखो 75 दिन की उम्र में इसका जो पौधा है, पौधा बहुत मजबूत है, बहुत आप कह सकते हैं कि पौधा बहुत मजबूत है। आपको एक भी पौधा यहाँ पर आपको आड़ा गिरा हुआ नहीं मिलेगा। अगर आपको दिख रहा है तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि भैया आप यहाँ पर आड़ा पौधा हुआ, गिरा हुआ कोई पौधा है। और एक और चीज़ हमने बताई थी कि इनकी जो फलियाँ हैं वो पूर्ण रूप से रोएदार हैं। तो जैसा कि अगर आप वीडियो में देख पा रहे हैं, ये जो फलियाँ हैं वो बिल्कुल रोएदार हैं और सभी फलियों के ऊपर रोए हैं। देख सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा रोए हैं किसान मित्रों। दूसरी वैरायटी में मैंने अभी तक इतने रोए नहीं देखे हैं। और शुरू से लेके अंत तक, नीचे से लेकर ऊपर तक आप देख सकते हैं पूरी ऊपरी सिरे तक यहाँ पर फलियाँ हैं और गुच्छों में फलियाँ हैं किसान मित्रों, बहुत ज़्यादा फलियाँ हैं। और जो फ्लावरिंग है, जो फूल है, जो पर्पल कलर का फूल आने के लिए मैंने आपको बोला था कि इसमें पर्पल कलर का फूल आता है, तो मैं आपको फूल दिखा देता हूँ कि पर्पल कलर का जो फूल है वो कहाँ पर है। तो किसान मित्रों, जैसे कि आप देख सकते हैं, पर फूल ढूँढने में थोड़ी समस्या हमें हो रही है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर पर्पल कलर का जो फूल है आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक ही जगह मैंने फूल देखा है, ये पर्पल कलर का फूल है और अब तक यहाँ पर फूल आ रहे हैं। और अंत की जो फलियाँ हैं, मैंने एक और आपको एक चीज़ और बताई थी, देखिए यहाँ पर भी पर्पल कलर के फूल है। मैंने एक चीज़ और आपको बताई थी कि जो अंत में जो फलियाँ आती हैं, लगभग इसमें बहुत लेट तक फलियाँ आती रहती हैं और अंत की जो फलियाँ हैं वो बहुत जल्दी फलियाँ बन जाती हैं, मतलब उसमें दाने बहुत जल्दी बन जाते हैं, तो वो भी विशेषता इसमें है। तो ये है NRC 142। और भी चीज़ें इसकी देख लेते हैं किसान मित्रों। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो है पौधा एक सिंगल पौधा है। पौधा सिंगल इसलिए है क्योंकि आसपास के कुछ पौधे हैं वो उगे नहीं थे, तो यहाँ पर पौधा जो है आप मजबूती पौधे की देख सकते हैं, पौधा बहुत मजबूत हो गया है, दूसरे पौधों से बहुत ज़्यादा मजबूत है। किसान मित्रों यहाँ पर भैया, किसान मित्रों यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो पौधा है इसमें जो प्लांट पॉपुलेशन मतलब प्लांट से प्लांट की दूरी काफ़ी होने के कारण इसमें ब्रांचेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्रांचेस, ये मतलब जो छोटी छोटी ब्रांचेस हैं उसके अलावा उन छोटी ब्रांचेस से भी जो छोटी छोटी सब ब्रांचेस आ रही हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये इसकी जो मेन ब्रांच है, मेन से ये एक और ये ब्रांच निकली छोटी ब्रांच, उसके अलावा इसमें जो सब ब्रांचेस हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं। हमने यहाँ पर कुछ पत्ते इसलिए तोड़ दिए हैं क्योंकि जो फलियाँ हैं वो आपको देख पाए। तो किसान मित्रों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हम यहाँ पर फलियाँ गिन लेते हैं कि एक पौधे पर अगर दूरी ज़्यादा रहती है, प्लांट पॉपुलेशन अगर वो हम कम रखते हैं या हाथ से चुपाई करवाते हैं, बेड पे लगाते हैं, तो क्या कंडीशन बनती है। तो ऐसा हमारा पौधा कुछ देख सकते हैं, बहुत ही शानदार पौधा है किसान मित्रों, बहुत ही ज़्यादा। मैंने अपनी लाइफ में सोयाबीन के ऊपर इतनी फलियाँ कभी नहीं देखी हैं। और यहाँ पर अभी भी फूल आ रहे हैं, फलियाँ अभी भी छोटी हैं, पिचहत्तर दिन की उम्र तक भी यहाँ पर फूल आ ही रहे हैं। तो किसान मित्रों, जैसा कि हम आ, वीडियो में आप देख पा रहे हैं, हम फलियां गिन रहे हैं और।
यहाँ पर हमने 206 फलियाँ देखी हैं। 206 फलियाँ अभी तक इसमें हो चुकी हैं किसान मित्रों। 206 फलियाँ होने में सोयाबीन हमारे यहाँ पर पंचानवे साठ में हार्डली साठ सत्तर फलियाँ होती हैं, पर यहाँ पर 206 फलियाँ हैं। और पिचहत्तर दिन की उम्र में इसका जो दाना है, मैं आपको दाना दिखा देता हूँ, दाना कितने कितने बड़ा हो गया है, कितने आकार का हो गया। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो दाना है मेरे हाथों में, मैं आपको एक मिनट दाना निकाल कर दिखाता हूँ। ये जो मेरे हाथ में पिचहत्तर दिन की उम्र में इतना बड़ा दाना इसका हो चुका है और ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और ये जो मैंने एक और चीज़ आपको बताया था कि हार्वेस्टर के से काटने के लिए उपयुक्त है, तो आप देख सकते हैं हार्वेस्टर से काटने के लिए उपयुक्त है, बिल्कुल उपयुक्त है, क्योंकि जो पौधा है लगभग सात लगभग सात इंच के आसपास ऊंचाई से इसमें फलियां आना शुरू हुई है। और ये पौधा भले कितनी भी बारिश हो जाए, कुछ भी हो जाए, आड़ा नहीं गिरेगा, क्योंकि इसका जो रूट स्ट्रक्चर है और पौधे की जो मजबूती है वो बहुत ही ज़्यादा है। तो किसान मित्रों, ये है NRC 142 का प्लॉट, बहुत ही शानदार, मुझे तो बहुत पसंद आया है। और भी जिन जिन किसानों ने NRC 142 लगा रखी है वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइए कि उनका प्लाट इस प्लाट के मुकाबले किस प्रकार का है। और एक और चीज़ किसान साथियों, इसकी जो हाइट है दूसरे सोयाबीन से बहुत ज़्यादा है। आप देख सकते हैं इधर लगी है NRC 142, उधर लगी है पंचानवे साठ। किसान मित्रों, ये जो सोयाबीन है, ये जो है सोयाबीन, इसके अंदर रोएदार फलियां होने के कारण इसमें इल्लियां भी है वो थोड़ी कम लगती है, मतलब कीटकों का जो प्रकोप है वो थोड़ा कम रहता है। एक और चीज़ किसान मित्रों, जो मैं हम सभी क्षेत्रों में देखते हैं कि जो पीला मोज़ेक की जो समस्या है वो बहुत ज़्यादा आ रही, पर यहाँ पर मैंने एक भी पौधा पीला नहीं देखा है। आप यहाँ पर कंडीशन देख सकते हैं, वो जो पौधा मैंने आपको बताया वो हो सकता है कि अकेला हो इसलिए उसमें फलियाँ ज़्यादा हो, पर मैं आपको दूसरे भी पौधे दिखा देता हूँ। बहुत ज़्यादा फलियाँ हैं किसान मित्रों, बहुत ज़्यादा। मैंने अपनी लाइफ में इतनी फलियाँ किसी सोयाबीन के अंदर नहीं देखी हैं, पूरे ऊपरी सिरे तक फलियाँ हैं इसमें। अगर इसकी जो सीड रेट है अगर वो थोड़ी सी और कम होती तो ये और बहुत ज़्यादा अच्छे से इसके अंदर और भी अच्छी फलियाँ आती और बहुत ज़्यादा इसका जो प्रोडक्शन है वो आता। पर अभी भी इसका जो प्रोडक्शन है बाकी किसी भी सोयाबीन से जो हमारे आसपास के क्षेत्रों में लगी हैं उनसे बहुत ज़्यादा रहने वाला है। तो आप ये कंडीशन आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार। बस इसमें जो इल्लियों की जो समस्या है वो रोएदार फलियाँ होने के कारण नहीं रहती हैं। पीला मोज़ेक की जो समस्या है ऐसा नहीं कहा गया है कि इसमें बिल्कुल नहीं आएगा, पर देखने को तो नहीं मिला है, मतलब जो रोग है वो कम है। गर्डल बीटल की समस्या यहाँ पर भी है, आप देख सकते हैं गर्डल बीटल तो इसमें भी लगा है और ताज़ा ही काट रखा है, एक दो दिन पहले ही कटा है। गर्डल बीटल तो इसमें लगता है किसान मित्रों। तो फलियों के अलावा तना भी कहीं कहीं पर जो है वो थोड़ा सा रोएदार है।
तो किसान मित्रों, देख लेते हैं आखिरकार पौधों की क्या कंडीशन है। हम खेत के बीच में आए हैं, यहाँ पर कितनी सारी फलियाँ हैं। तो आप देख सकते हैं ये पौधे हैं, यहाँ पर बहुत सारी फलियाँ हैं, बहुत सारी, मतलब सारी फलियों के ऊपर रोए हैं और सारी जो फलियाँ हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर दो दाने की एक भी फली नहीं है, सारी तीन दानों की फलियाँ हैं। हो सकता है जो अंत में आखिरी में जो फलियाँ हैं वो दो दानों की रहे, एक फली है आप देख सकते हैं यहाँ पर दो दानों की भी फलियाँ हैं किसान मित्रों, तीन दानों की, दो दानों की और चार दानों की फलियाँ थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल रही हैं। अभी भी इसमें फूल आ रहे हैं, मतलब अभी लगभग अस्सी दिनों तक इसमें फूल आएंगे। और देखिए आप, पूरा प्लॉट आपको मैं घुमा रहा हूँ, सारी जगह से आपको वीडियो बनाकर बता रहा हूँ कि किस प्रकार का फल है। बहुत ही शानदार है, मुझे तो पर्सनली बहुत पसंद आई है। आप ये देख सकते हैं, ये कंडीशन है यहाँ पर। हाइट भी काफ़ी अच्छी है। आप देख सकते हैं हम जहाँ पर खड़े हैं ये है NRC 142, उधर आपको लगी है पंचानवे साठ, मतलब पंचानवे साठ इसकी आधी ही है। मतलब जहाँ पर पंचानवे साठ की जो पंचानवे साठ की जो है हाइट है वो इसकी आधी है और ये जो इसकी जो हाइट है वो बहुत ही ज़्यादा है। और इसके जो ऊपरी सिरे तक आप फलियां देख सकते हैं, बिल्कुल ऊपरी सिरे तक फलियां हैं और लगभग सभी सोयाबीन की जो हाइट है वो बिल्कुल समान है। दाने की अगर हम बात करें तो पिचहत्तर दिन की उम्र में दानों का ये आकार हो चुका है। और फली के ऊपर भी आप देख सकते हैं बहुत सारे रोए हैं। दाना छोटा मोटा रहने नहीं रहेगा, इसका दाना बहुत बड़ा रहने वाला है, पंचानवे साठ के आकार का ही दाना रहने वाला है। तो किसान साथियों, अगर आपको कहीं पर बीज मिले इसका तो NRC 142 अपने क्षेत्र में अपने खेत में लगाकर, कुछ एरिया में लगाकर जरूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छा है।
फील्ड विजिट करना है तो भी आप
अगर आप फील्ड विजिट भी करना चाहते हैं, कृषक के यहाँ पर देखना चाहते हैं, तो मैं आपको एड्रेस बता देता हूँ। ये हैं संजय जी पटेल, आपके यहाँ पर लगी हुई हैं। अगर रतलाम जिले के कोई किसान है और घूमना चाहता है रतलाम मंदसौर का, तो जावरा के पास में एक छोटा सा गांव है उज्जैन रोड पर लाला खेड़ा, यहाँ पर एट लाइन क्रॉस करके टोल खेड़ी करके एक गांव है, वहाँ पर आपकी ज़मीन है, वहाँ पर आपने इतने एरिया में जो है NRC 142 लगवा रखा है। अगर कोई किसान भाई आता है तो आप बिल्कुल उसको फील्ड विजिट कराएंगे?
बिल्कुल कराऊंगा।
बिल्कुल, तो किसान भाइयों के लिए फील्ड विजिट आप बिल्कुल ओपन है, आप बिल्कुल आ सकते हैं।
यहाँ एक ट्रैक्टर भी लगी हुई है।
तो आप अपना एड्रेस पूरा, अपना नाम और एड्रेस पूरा बता दीजिए।
मेरा नाम संजय पाटीदार है, मैं लाला खेड़ा का रहने वाला हूँ, पर हमारी ज़मीन लाला खेड़ा से आगे टोलखेड़ी गांव है, वहाँ पर ही एक साथ बनी हुई, तो हमारा यहाँ पे फार्म हाउस भी है। और आप यहीं पे हमारे सारे प्लाट लगे हुए हैं, एक सौ अड़तीस के, एक सौ बयालीस के और ग्यारह पैंतीस के, तो आप आकर विजिट कर सकते हैं।
ठीक है भैया, तो जो भी किसान भाई आए, मैं आपका नंबर भी नीचे लिख देता हूँ, यहाँ पर आके आपसे बिल्कुल मिल सकता है। तो किसान साथियों, ये रही NRC 142 के बाद। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ ही किसान भाइयों तक जरूर शेयर करिएगा। जय जवान, जय किसान, धन्यवाद।